मेरी तरफ से तुमाम एहल इसलाम को दिल्ली एद मुबारिक मैं मर्कजी नाइब सद्र नजर सेंट जिल्यानी डिस्ट्रिक गुजरात प्रेस क्लब मैं आज रम्दान मुबारिक के बाबरकत महिने के बारे में और इद फितर के बारे में आप से कुछ अर्द करना जाता हूँ रम्दान मुबारिक के इस्ताम पर इद का तहवार एक खुशी बन कराता है रम्दान मुबारिक के इस्ताम पर इद का तहवार एक खुशी बन कराता है और इस खुशी के बोके पर मेरी तर्फ से आप सब को दिल्ली इद मुबारिक वैसे तो कहते हैं कि खुशी का तल्लक किसी दिन से नहीं होता वैसे तो कहते हैं कि खुशी का तल्लक किसी दिन के से नहीं होता दिल से होता है अगर दिल खुश है तो हर दिन इद जैसा है और अगर दिल खुश नहीं तो इद भी इद नहीं होती इद के दिन भी जिनको अपने प्यारूं की धीद नहीं होती यारो बात तो कड़वी है पर उनकी इद नहीं होती अपनों से अगर नराज हो तो सब गिले शिक्वे मिटाकर सब रंजशें बलाकर गले लगाकर उनको आज इद का दिन मिले और जो लोग देश से दूर पर देश वे रहती हैं उनको इद थोड़ा दर्थ भी दोती है जो लोग देश से दूर पर देश में रहती हैं उनको इद थोड़ा दर्थ भी देती है मगर कोई बात नहीं जो फासले हैं दर्मिया दिल तो दिल के पास हैं आज अगर तुम पर देश में हो तो कल देश के हलात बिद लेंगे तो तुम भी पर देश से देश में जाओगे अपनों को आसाथ पाओगे एद अपने यारों के यारों और दिलदारों के साथ मनाओगे इद की सची हुषी तो